ग्रुप ऑफ कंपनी की तरफ से एक बहुत बड़ा जॉब नोटिफिकेशन निकला हुआ है Fresher एक्सपीरियंस दोनों के लिए। यहाँ ITI, diploma, B.Tech, BE को भी बंदा अप्लाई कर सकता है, ग्रेजुएट बंदा भी अप्लाई कर सकता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, टिप्स बताएंगे, सैलरी स्ट्रक्चर, जॉब लोकेशन, क्या क्या वैकेंसी है, टोटल कितना जॉब वैकेंसी है, कैसे अप्लाई करना है, सब हम आपको बताएंगे। यहाँ electrical, electronics, civil, mechanical engineering related में ये सब बंदा अप्लाई कर सकता है। EEE, electronics, उसके साथ साथ ग्रेजुएट का कोई बंदा भी अप्लाई कर सकता है। आइए चलते हैं national centre for radio astrophysics में Tata institute of fundamental research Pune ने जॉब वैकेंसी निकाला है। यहाँ जॉब सेक्शन में आपको यहाँ पर सब जॉब मिल जाएगा। टोटल 3 तरह का जॉब निकाला है, आपको हम दिखाते हैं 3 तरह का जॉब क्या क्या है। आइए देखते हैं यहाँ पर क्या क्या 3 तरह का जॉब नोटिफिकेशन है। एक 2020 है, देख सकते हैं आप यहाँ पर लिखा हुआ है। एक 2020, 2020/3, 2020/2, 2020/1। यहाँ आपसे सिविल का बंदा, अकाउंट्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, ये सब बंदा अप्लाई मांग रहा है। तो मैं आज आपको 3/2020 का जॉब नोटिफिकेशन दिखाता हूँ। लास्ट डेट इसका 31 तारीख, 31 दिसंबर है, तो जल्द से जल्द इसको अप्लाई कर दीजिए। यहाँ देखिए 3/2020 लिखा हुआ है, देखिए 3/2020 लिखा हुआ है। इसी तरह से 2/2020 होगा, 1/2020 होगा। तीनों का तीनों जॉब नोटिफिकेशन आपको चेक करना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके आप क्लिक कीजिए। तो यहाँ engineer trainee चाहिए, देख सकते हैं आप, इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में ऊटी में चाहिए, Ooty. Click here to apply online, आपको इसी जगह पे क्लिक करना है अप्लाई ऑनलाइन के लिए। यहाँ पे देखिए इसी जगह पे आपको क्लिक करना है। हम क्लिक करके भी दिखाएंगे, इसका फॉर्म क्या है वो भी दिखाएंगे। तो engineer trainee इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में चाहिए, बीई बीटेक का बंदा अप्लाई कर सकता है, बीई बीटेक का बंदा अप्लाई कर सकता है। यहाँ पर ही आपको नेचर ऑफ जॉब, किस तरह का जॉब आपको मिलेगा, analog and digital electronics based on hardware and software system आपको यहाँ काम मिलेगा। यहाँ एज का लिमिट होगा आपका 28 साल, यहाँ 28 साल तक ही आप अप्लाई कर सकते हैं। सेकेंड जॉब नोटिफिकेशन जो कि scientific assistant computer related job है, यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपको 6 पे सैलरी मिलेगा, करीब आपको यहाँ 40 से 45 हज़ार रुपया सैलरी मिलेगा। तो जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए। ये भी ऊटी में है आपका, यहीं पर ही आपको क्लिक करना है अप्लाई करने के लिए। यहाँ क्या चाहिए, 1 से 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए, बीएससी कंप्यूटर साइंस चाहिए, चाहे कंप्यूटर ऑफ इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग का भी बंदा यहाँ चलेगा। उसके साथ साथ यहाँ देख सकते हैं टेक्निकल ट्रेनिंग, टेक्निकल ट्रेनिंग यहाँ जो मैंने आपको बताया engineer trainee, ट्रेनी का मतलब होता है यहाँ Fresher बंदा अप्लाई कर सकता है। ट्रेनी का मतलब होता है यहाँ Fresher बंदा अप्लाई कर सकता है, Fresher.
ट्रेनी का मतलब ही हुआ Fresher. तो यहाँ देख सकते हैं आप, टेक्निकल ट्रेनी चाहिए यहाँ पर ही इलेक्ट्रिकल सेक्शन में, लेकिन electronics and electrical and electronics engineering का Diploma जो कंप्लीट किया बंदा वही Apply कर सकता है। उसको काम कहाँ मिलेगा? इलेक्ट्रिकल रिलेटेड में काम मिलेगा, UPS, electrical related work, 22 kV high tension by low tension, technical trainee electronics बंदा चाहिए, यहाँ भी Fresher बंदा चाहिए। देखिए ट्रेनी का मतलब होता है Fresher. तो यहाँ BSc physics में Apply कर सकता है, Diploma इन इलेक्ट्रॉनिक्स Apply कर सकता है। ट्रेड्समैन बी इलेक्ट्रिकल, यहाँ ITI का बंदा Apply कर सकता है, यहाँ ITI बंदा Apply कर सकता है। वर्क असिस्टेंट, इसी तरह से आप नीचे जब आइएगा तो आपको यहाँ पर ही टेस्ट देना पड़ेगा, physical fitness, shot put, sit up, ये सब टेस्ट आपको देना पड़ेगा। administrative Trainee, administrative Trainee में कोई भी ग्रेजुएट का बंदा Apply कर सकता है। administrative Trainee में कोई भी ग्रेजुएट Apply कर सकता है, Any graduate Fresher, तो Apply कर दीजिए। क्या क्या नियम है, क्या नियम नहीं है, मैं सब आपको यहाँ पे बताऊंगा। 31 तारीख आपका लास्ट डेट है, फॉर्म आपको 31 तारीख के अंदर फिलअप कर देना है, कोई पैसा आपसे लिया नहीं जाएगा, ठीक। अगर किसी भी तरह का कोई भी आपको समस्या होता है फॉर्म फिलअप करने में तो आप यहाँ Apply कर सकते हैं estt@ncra.tifr, यहाँ आपको मेल कर देना है। किसी भी तरह का कोई भी परेशानी है आपको Apply करने के लिए इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। मैं यह लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे में दे दूंगा, आप वहां जाके Apply कीजिए। आइए सेकंड जॉब नोटिफिकेशन जो कि इसका है, Apply करने के बाद आपको फॉर्म किस तरह का होगा, ये देखिए मैंने यहाँ क्लिक किया, क्लिक टू Apply ऑनलाइन में मैंने क्या किया, यहाँ क्लिक किया। क्लिक करने के बाद एक फॉर्म खुला, ये फॉर्म आप देख सकते हैं क्या क्या चीज़ मांग रहे हैं। यहाँ एडवर्टाइजमेंट नंबर मैंने 3/2020 में Apply किया था, इसलिए 3/2020 मैंने यहाँ क्लिक किया। नाम, father's name, date of birth, address, I agree, place आपको क्लिक करना है। उसके बाद एजुकेशन डिटेल्स लिखना होगा, professional details, other details, attachment details. उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। फॉर्म को हम सजेस्ट करेंगे कंप्यूटर से खोलने का और Apply कर दीजिए। इसका सेकेंड जॉब नोटिफिकेशन देखते हैं, जहां सिविल बंदा के लिए भी जॉब है। 2/2020 में मैंने क्लिक किया। 2/2020 में क्लिक करने के बाद ये देखिए 2/2020 में मैंने क्लिक किया। यहाँ पर क्या क्या जॉब चाहिए, यहाँ क्या क्या वैकेंसी है बताते हैं हम। क्या क्या वैकेंसी है। यहाँ engineer trainee चाहिए इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में, टेक्निकल असिस्टेंट चाहिए सिविल डिपार्टमेंट में। सिविल के लिए यहाँ पर जॉब है जिसका कुछ 2 से 3 साल जिसका एक्सपीरियंस है। टेक्निकल ट्रेनी चाहिए सिविल डिपार्टमेंट में, कोराड में, यहाँ देख सकते हैं कोराड में चाहिए। आगे वाला पुणे था, उसके बाद वाला और एक है जहाँ पर ही आपसे ऊटी में पूछा जाएगा। टेक्निकल ट्रेनी चाहिए इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में, Diploma इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर यहाँ Apply कर सकता है। एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट चाहिए 5 साल का एक्सपीरियंस, क्लर्क चाहिए, laboratory assistant, driver, administrative trainee, यहाँ भी सेम का सेम है। 31 दिसंबर लास्ट डेट है। अगर आप Apply ऑनलाइन नहीं कर पाते ऑफलाइन भी Apply कर सकते हैं।
फॉर्म को प्रिंट आउट करके आपको भेज देना है। एड्रेस आपको यहाँ दिया हुआ है, एड्रेस यहाँ देखिए लिखा हुआ है किस एड्रेस पे आपको भेजना है, एड्रेस यहाँ सब चीज़ दिया हुआ है। किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम होता है आपको यहाँ मेल करना है, मेल करना होगा आपको यहाँ पर ही। अब सिलेक्शन प्रोसीड्यूर हम आपको बताते हैं। सिलेक्शन प्रोसीड्यूर आपको अगर बंदा ज़्यादा होता है तो आपको रिटन टेस्ट लिया जाएगा। टाटा जो कि एक बहुत बड़ा रिकॉग्नाइज्ड और रेपुटेड कंपनी है, तो यहाँ आपसे रिटन टेस्ट ही लिया जाएगा। तो ये पूरा जॉब को अप्लाई कर दीजिए, मिस नहीं कीजिए। मेरा सजेशन यही है, जल्द से जल्द अप्लाई कीजिए। आज के लिए इतना ही, thank you. मेरे इस चैनल पर बने रहने के लिए लास्ट तक thank you. कल मैं ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनी और डिप्लोमा अप्रेंटिस ट्रेनी एक रेपुटेटेड कंस्ट्रक्शन साइट में जॉब वैकेंसी निकला हुआ है, उसके ऊपर मैं कल एक वीडियो बनाऊंगा, उसको आप लास्ट तक देखते रहिएगा। वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, आपको वहाँ जॉब पाने का संभावना ज़्यादा है। आज के लिए thank you.